कील मुहा से पिंपल्स की प्रॉब्लम जवानी में कोमन होती है और 15-25 साल के बीच तो लगभग सभी को पिंपल्स निकलते हैं किसी को ज़्यादा स्ट्रेस से या जनेटिक लिए भी ये प्रॉब्लम होती है हमने हजारों लाखों लोगों की दीWhen में देखा है तो जिनको ये पिंपल्स की प्रॉब्लम किसी भी कारण से है चाहे वो जेनिटिक क है, चाहे वो जवानी के कारण से है तो किसी भी तरह की पिंपल्स होने पर एक तो पानी का प्रियूग ज़ादा करें हरी सबजियों का प्रयोग ज्यादा करें और उसमें भी खास करके लोकी का जूँसी दी पी सकें आउले की रस के साथ तो और अची बात है जितने भी गरम मसाले हैं या गरम चीजे हैं उससे पिंपल्स बहुँ जादा हो जाते हैं जादा नमक जादा मीठा ये भी पिंपल्स को बढ़ाता है और सुबह उठकर के पानी जरूर पियें दिन में तीन सी चार लिटर लिकेट पानी आपके सिरे में जरूर जाना चाहिए और पिंपल्स के इलाज के तोर पर आईरवेद में ही इसकी प्रभावशारी ओश्रत ही है इसका पूरा उपचार है अईरपैथ में जो दवाएं दी जाती हैं उससे ततकाल आपको लाप पा सकते हैं बहुत जादा पिंपल्स होने पर तो श्ट्रीराइट दे दिया जाता है जो बात डिंजर्स होता है उससे डियापटीज हो जाता है और उससे हमारी हड़ियां कमज़र हो जाते हैं पूरा इम्मेंस सिस्टम हमारा उससे खराब हो जाता है तो पिंपल्स के लिए सबसे अच्छा होता है गरेलू उपचार के तोर पर तो आप निम के पत्ते पांसाथ सुबह सुबह खा सकते हैं और चिरायता का गिलोई का पानी पी सकते हैं वह पिंपल्स के लिए बहुत अच्छा होता है काया कल पोटी हम बनाते हैं उससे हमने देखा है दो दो गोली सुबह शाम खा लेते हैं खाली पेट तो उससे पिंपल्स ठीक हो जाते है अलवेरा जैल लगाने से भी पिंपल्स में जबरतस्त लाव होता है और जिनकी आलवेरा पीना भी और अलवेरा जैल लगाना भी ये दोनों ही पिंपल्स के लिए बहुत अच्छे उपाये हैं कायकल्पकॉाथ पिया भी जा सकता है जिनको ज़्यादा पिंपल्स की प्रब्लम रहती है वो एक चमचे एक ग्लास माने में पकाई हैं और पुचास करमेरे जात्व चान की पीले महामन जिष्ठाराद्यारिष्टा और खदिरारिष्टा ये दोनों ही पिंपल्स के लिए बात अच्छे हैं इनका भी उप्योग करके आप पिंपल्स से बस सकते हैं ऐसे बहुत से चीज़ें हैं जिनको जैसे मशूर की डाल है उसको आटा है उसको पाने में बिगो करके लगा दिया उससे भी बच जाते हैं पिंपल्स से और पका हुआ पपीता पका हुआ केला उसका भी आप लेप लगाते हैं उससे भी आप बच जाते हैं इससे पिंपल्स से और खीरा भी लगाते हैं उससे विठंडक मिलती है चमडी को और उससे सफाई हो जाती है पिंपल्स से लेकर के सभी प्रकार के चर्म रोगों में प्रणयाम अदभूत लाब करता है जिनको वर्षों से पिंपल्स होते थे जिनको दस दस पंदरे पंदरे साल से सुराइसिस की प्रणयाम थी एक्जिमा की प्रणयाम थी यहां तक की लिकोडर्मा और स्क्रोडर्मा की प्रणयाम थी उनको भी हमने प्रणयाम से अच्छा किया इसलिए जिनको भी पिंपल्स या और भी कोई भी चर्म रोग है स्किन डिसाउडर से विस सभी भस्तरी का, कपाल भाती, बाहिये प्रणायाम और अनुलोम बिलोम प्रणायाम तो जरूर किया करें मुरहम लिद्गीत प्रणायम भी बहुत जरूरी है तब आप चर्म रोगों से बच जाते हैं इसलिए बस्तरी का ये पांच मिनट और कबाल भाती 10-15 मिनट होसे की तबाही प्रणायमे कर लेना तिन से पांच बार फिर आनू लो मिलों 10-15 मिनट फिर ब्रामरी और गीत तीन तीन बार पांच माच बार जरूर करें तो आपको ने तो पिंपल्स होंगे और नहीं कोई और दूसरी स्किन डिसोडर्स कांती लेप करके हम कई जड़ी बूटियों का एक मिश्रा तयार करते हैं जिसमें मजीट होता है जिसमें हल्दी होती है जिसमें दरू हल्दी होती है और गैरू और बहुत सी ऐसी ओशधियां जो आपके चेहरे को साफ सित्रा रखते हैं आपके ओज आभा कांती ते जिन गलो को बढ़ाती हैं तो आप कांती लेप को भी कच्ची जूत के साथ उसको अलविरा के जैल के साथ उसको शैद के साथ आप लगा सकते हैं उससे आप अपने चेहरे की खुबसूरती भी पासकते हैं